बेलकम नाइट कलास प्रेंट नावी कश्या के बच्चों का स्वावत है बच्चों आज अवारा चेक्टर है आपका चेक्टर 1 मोशन उसका जो दूसरा टॉपिक कैसा टॉपिक है एक्वेशन फॉर पोजीशन ताइम रिलेशन इसमें हम position और time position और किसी भी object की जो position है और उसमें time integration है उसको हम निकालेंगे इससे पहले जो हमारा video था वो velocity time relation था तो आज जो हमार टोपी के इसमें position और time निकालेंगे तो इसमें होता का है an object this is an object at position k this object will move to position b at time interval t in time t setting now this is the distance s distance travel by the by an object from position a to b here u is the initial velocity and v is the final velocity then what is the relation between position and time that is s is equal to ut plus half at square this is the relation between distance position and time here s is distance traveled by an object from a to b at time and t and u is the initial velocity and u is the initial velocity and u is the final velocity एन टी, टाइम टेकन भाई, टाइम टेकन इन सेकंड्स, भाई एन ऑफजेक्ट, तो बस्तू द्वारा जितना भी ए प्रेजिशन से लेके भी, तब जितना भी इसमें लिए रहाँ ती होगा, और इस बस्तू द्वारा जितनी भी दूई टाइक लिए आएगी, वह एस कहलाएगा डिस्टैंस, और यू आर्विक इंचाल होगी, और वी जो है अंतिम विलास्टिक होगी, तो इस प्रकार हमारे पास जो रिलेशन बनेगा, वह पुजिशन टाइम रिलेशन कहलाएगा, ए S is equal to ut plus half 80 square, अब इसी रिलेशन के उपर हम नमेरिकल जारेगे, और उसमें हल करेंगे किस प्रकार हम नमेरिकल कर सकते हैं, बच्चों जा लेगे, इस नमेरिकल दौरा की पुजिशन टाइम जो रिलेशन है, उसके दौरा हम किस प्रकार नमेरिकल को सॉल्व कर सकते हैं, तो प्रकाव सॉल्व किया जाएगा जिसमें दिया क्या जाया है एक R है जो कि A पॉजिशन के उपर है जो कि इनफोर्ट एसलेशन ने साथ एसलेट कर रही है और B पॉजिशन के उपर पहुंच गई इसमें इसमें इनिशिल विलाउस्टी 18 kmph है हर अर्मिक जो इसकी चार है ओ 18 km पर ती गंटा है और इसकी फाइनल प्लोस्टी V 36 kmph है और ताइम टेकर भी तरक उसको कितरा लगता है इस कार को पॉज़ने में ताइम इसको तू 5 सेकंड इसकार आपके पास कोशन दिया गया है इसमें कैल्कुलेट हमने क्या करना है इस इन टाइम टी इस टाइम में इस कार दौरा कितनी इस 5 सेकंड में इस कार दौरा कितनी इस्टेंस जो है हो को अगर की गई इस इनमेरिकल में हमने निकालना कि किस परकार इसको करेंगे तो सबसे पहरे हमारे पास हमें मालू है कि यू एसलेशन जो यूनिफॉर्म एसले जो फार्मूला है वो a is equal to b minus u upon t जो कि हमारा velocity time relation है उससे हमें निकारा हो रहा है कि यहाँ पे b कमार कितना है और हम u कमार करेंगे मगर यहाँ पे इस मैं जो second में दिये गया है और जो 4 है वो par hours में दिये है तो हमें सबसे पहले इसको convert करना पड़ेगा meter per second में तो यहाँ पे u is equal to 18 km per hour तो इसको change करने में kilometer में हमें वालू है कि 1 km has 100 meter and per hours have 3600 seconds तो अठारा गुरां एक हजार बटे 3600 से हम भार कर देंगे तो उसको convert कर लेंगे फर्स जीर दूसरी से दूसरी तो यू हमारे पास आजाएगा 5 meter per second तो यू हमारे पास आजाएगा 5 meter per second तो इस प्रकार हमारे पास initial velocity 5 meter per second आजाएगी उसके बाद हमारे पास V वो है 36 km per hour तो उसको भी हम उसी प्रकार change करेंगे 36 बुना एक हाजार बटे 3600 तो किलो मेटर में एक हाजार बटे उसके बुना कर देंगे पर आवर है उसमें 3600 से डिवाइड कर देंगे तो इस प्रकार हम इसको solve कर लेंगे 36, 36, 36, 36 तो हमारे पास नाएगा 10 meters जो हमारे पाँ बच गया 10 meter per second तो इस प्रकार हमारे पास V का माना आगया U का आगया और E हमारे पास पैसे ही 5 second दिया गया है हम इसको अगो solve कर लेंगे तो uniformation relation A इतना हो जाएगा हमारे पास V 10 meter per second minus U 5 meter per second upon 5 second तो 10 दे से 5 गया 5 पर जाएगा हमारे पास और बच बेंगे 5 meter per second square यहां पर estimation का unit है second जो है यहां पर 5 second है वो भी उपर जाके second square बन जाएगा तो हमारे पास पास पांस पांस तेंसल हो जाएगा तो हमारे पास आजएगा 1 meter per second square जो है हमारे पास इस question का जो uniformation relation है उसका माना रेगा अब हमारे पास distance covered by the car है हमारे पास जो u की value है वो 18 km per hour है जो की 5 meter per second बनती है और भी final velocity है वो 36 km per hour है जो कि हमारे पास 10 meter per second बनती है time जो हमारे पास 5 second है हमारे पास distance covered by the car जो एस ताज फार्मूला है वो position time relation से s is equal to up plus half a t square और s is equal to u 5 multiply by 5 plus 1 upon 2 a एस relation जो कि अभी हमने इनकाई इस question की 1 meter per second square तो यह t हमारे पास यहां पे 5 multiply by 5 5 second by 5 तो इस प्रकार हम इसको solve कर लेंगे तो 25, 5, 5, 25 and 5, 5, 25 upon 2 यहां से 5 स्पान कर लेंगे और 2 स्वाह कर लेंगे तो हमारे पास कर जाएगा 25 और 12,5 जब हम 25 को 2 स्वाह कर लेंगे तो हमारे पास आजएगा 12,5 अब इस प्रकार हम इसको add कर लेंगे 0,5 जब हम इसको add कर लेंगे 37,5 meter distance covered by the car तो इस प्रकार हमारे पास distance covered by car in 5 seconds is called to 37,5 meter इस कोशन का जो दूसरे बाद का पाट है उसका अंसर होगे निकारियाएगी ओ बिलोस्टी निकारियाएगी तेंक्यू निकारियाएगी निकारियाएगी